अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हम लोग स्टडी कर रहे हैं फ़िज़िक्स का यूनिट नंबर टू जो कि हमने स्टार्ट किया था, जिसमें से हमने इसका फ़र्स्ट टॉपिक था बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ वेक्टर्स जिसके सब टॉपिक्स हम कहाँ तक स्टडी कर चुके हैं मल्टीप्लिकेशन ऑफ अ वेक्टर तक हम स्टडी कर चुके हैं। आज जो हमने टॉपिक स्टार्ट करना है वो है यूनिट वेक्टर कि यूनिट वेक्टर्स क्या होते हैं। सबसे पहले मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ देन हम इसकी डेफिनेशन को स्टडी कर लेंगे। ये इस टाइप के वेक्टर्स होते हैं जिनका मैग्नीट्यूड हमेशा वन के इक्वल होता है। ठीक है? यूनिट वेक्टर्स ऐसे वेक्टर्स होते हैं जिनका मैग्नीट्यूड जो है वो हमेशा वन होता है, वन के इक्वल होता है। ठीक है? और ये हमें क्या बताते हैं कि हमें वेक्टर्स की डायरेक्शन के बारे में इंडिकेट करते हैं, वेक्टर्स की डायरेक्शन के बारे में बताते हैं। इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। A unit vector is a given direction is a vector. Unit vector क्या करता है? हमारे वेक्टर्स की डायरेक्शन बताता है with magnitude one in that direction, और इसका जो मैग्नीट्यूड होता है वो हमेशा वन के इक्वल होता है। It is use to represent the direction of a vector, और ये हमारे किस इस्तेमाल में आता है वेक्टर्स की डायरेक्शन को शो करने के लिए यूनिट वेक्टर हमारे यूज़ में आता है। ठीक है, ये इसकी हो गई डेफिनेशन। अब इसकी इंडिकेशन क्या है, यानी कि इसकी रिप्रेजेंटेशन क्या है, हम यूनिट वेक्टर को कैसे इंडिकेट करते हैं। जो भी यूनिट वेक्टर्स होता है उसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। Unit vector is the direction of A is written as A cap which we head as A hat this. इसकी डायरेक्शन जो है, जिसकी रिप्रेजेंटेशन क्या है, वो हम एक कैप की सूरत में शो करते हैं कि जब भी हम कोई वेक्टर बनाते हैं ना, उस लिखते हैं, उसके ऊपर हम एक छोटी सी कैप डाल देते हैं। जो कैप होती है इसके ऊपर वो हमारे शो कर रही होती है हमें कि ये जो है ये एक यूनिट वेक्टर है। जैसे फ़र्ज़ कर लें हमारे पास एक ए एक वेक्टर है ए, उसको हमने कहा कि ये यूनिट वेक्टर है जिसका मैग्नीट्यूड जो है वो वन है। तो वो हमें कैसे शो कर पता चलेगा कि यूनिट वेक्टर है। जैसे ए है, ए के ऊपर अगर छोटी सी कैप आ जाए तो ये जो कैप है ये हमें क्या शो कर रही है, ये यूनिट वेक्टर की डायरेक्शन को शो कर रही है, उसकी इंडिकेशन है, उसकी रिप्रेजेंटेशन है कि जो हमारा वेक्टर है वो क्या है, वो हमारा यूनिट वेक्टर है इस टाइम पे। ये इसकी रिप्रेजेंटेशन है यूनिट वेक्टर्स की। यूनिट वेक्टर हमारी किस डायरेक्शन को शो करता है, किस रिप्रेजेंटेशन को शो करता है कि अगर हमारे वेक्टर के ऊपर छोटी सी कैप का साइन आ जाए, हैट का साइन आ जाए, हैट भी कह सकते हैं हम इसे, हैट का साइन आ जाए, उसे हम कहते हैं कि ये एक यूनिट वेक्टर है। और यूनिट वेक्टर जो है उसका फॉर्मूला क्या है, वो है ए कैप, यानी कि A unit vector A hat equal है original vector over magnitude of vector. A जो है वो उसका ओरिजिनल वेक्टर है और जो नीचे मैग्नीट्यूड है वो उसकी ओवर मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर के हमें इसका फॉर्मूला है यूनिट वेक्टर्स का। ठीक है, अब जैसे हम ले लें यूनिट वेक्टर हमें कैसे शो करता है, यूनिट वेक्टर्स कैप की सूरत में शो करता है। इसका जो फॉर्मूला है वो क्या है, original vector over magnitude of vectors.
जो यूनिट वेक्टर की एग्जांपल है, हम लेते हैं इसको स्पेस में, जैसे कि रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम हमने पढ़ा था और हमने कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम पढ़ा था। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम जो था वो दो एंगल्स के दरमियान आता था, दो एक्सिस के दरमियान था, एक्स और वाई के दरमियान में। लेकिन जो हमारा दूसरा था, जो हमने स्पेस में स्टडी किया था, ये वाला topic the direction of vector in space, उसमें हमारे पास तीन डायरेक्शंस आई थी, एक्स वाई एंड जी। जो यूनिट वेक्टर है वो हमारी इस डायरेक्शन को शो करता है, इसमें लाई करता है स्पेस में, ना कि कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में जो एक्स वाई वाले एक्सिस थे उसमें नहीं करता, ये स्पेस में लाई करता है, उसमें डायरेक्शन को शो करता है। और जो इसमें डायरेक्शंस को शो करता है, एक्स के लिए हम यूज़ करते हैं आई कैप, वाई के लिए हम यूज़ करते हैं जे कैप और जी के लिए हम यूज़ करते हैं के कैप। जो कैप्स हैं, जो हैट, इसको हैट भी कह सकते हैं, कैप भी कह सकते हैं, यूनिट वेक्टर्स को शो करता है। और ये हमारे किस में आता है, स्पेस सिस्टम में आता है, स्पेस डायरेक्शन में आता है, ना कि कोऑर्डिनेट कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में लाया नहीं करता। ये था हमारा यूनिट वेक्टर। इसमें से आप लोगों ने इसकी डेफिनेशन रेडी करनी है, इसकी रिप्रेजेंटेशन एंड इसका फॉर्मूला। अब जो।